Hello everyone, how are you guys? Welcome to this class. Today we're going to discuss about direction sense test. जैसे मैंने आपको बताया है कि आज हम लोग डिस्कस करेंगे direction sense test. थोड़ा मैं देख लेता हूँ कौन कौन बच्चे लाइव हैं। थोड़ा सा अपन यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट कर लेंगे और उसके बाद आपको क्वेश्चन कराने की कोशिश करेंगे। सो देखो, बेसिकली जब भी आप इस तरह का क्वेश्चन करते हो तो आपको दिमाग में क्लियर होना चाहिए कि direction sense test में इसका बेसिक क्या है या इसके पीछे का थियरी क्या है। Means what is the theory they use to ask. पहला, 8 इंपॉर्टेंट direction sense है। जैसे हमारे पास नॉर्थ है, then south है, then east है, then waste है। उसी तरीके से ये हमारा नॉर्थ ईस्ट है, ये हमारा साउथ वेस्ट है, ये हमारा साउथ ईस्ट है और ये हमारा नॉर्थ वेस्ट है। तो 4 directions तो आपको आते होंगे जहां तक मुझे लगता है, है ना। फिर इसके कई सारे टाइपो क्वेश्चन होते हैं भैया। Typo question type number 1, type number 2, type number 3, type number 4, type number 5। तो टाइपो क्वेश्चन तो मिलता है इसमें, इसमें कोई दो राय नहीं है कि टाइपो नहीं मिलता, टाइपो मिलता है इसमें। अब दूसरा इसमें आता है finding the distance and direction. अब भैया finding the distance and direction में क्या करना है, हमें इसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। क्या करना है, हमें इसके क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। आइए देखते हैं। अब देखो ये सवाल आपके सामने है, 2 मिनट का वक्त देता हूं या 1 मिनट लगा लो, तुम लोग फटाफट करो फिर मैं करता हूं तुम्हारे साथ। समझ आ रहा है एवरीवन? तुम लोग फटाफट करो फिर मैं तुम लोग के करता हूं ये साथ में इस क्वेश्चन का डिस्कशन, ठीक है। तुम लोग फटाफट करो फिर मैं तुम लोग के साथ में करता हूं इस क्वेश्चन का डिस्कशन। चलिए, आशा करता हूं कि तुमने इस क्वेश्चन को बनाया होगा या किया होगा। तो चलिए, पहला मैं एक तो यार तगड़ा वाला मार्कर यूज करना, हाँ तो देखिए, Abhinav travel 10 kilometre north then turns left. North की तरफ 10 किलोमीटर, ठीक है। तो अभिनव यहां पर है तो वो 10 किलोमीटर नॉर्थ की तरफ, मान लेते हैं कि 10 किलोमीटर ट्रेवल किया नॉर्थ की तरफ। तो चलो भाई, ये पॉइंट मेरा ए था तो वो पॉइंट नंबर बी पे पहुंचा। फिर वो लेफ्ट टर्न ले लिया and then travel 6। Left turn लेने के बाद वो ये दूरी मैं मान लेता हूं 6 किलोमीटर है, तो वो 6 किलोमीटर पॉइंट सी तक पहुंचा। Then takes right turn. अब भैया राइट टर्न ले रहा है तो यहां से राइट टर्न मतलब ऊपर की तरफ लेगा, और भैया ये ले लिया उसने 7, तो इससे ज्यादा कर देते हैं, 7 ले लेते हैं, तो ए बी सी डी कर लेते हैं इसको भैया, ठीक है। He finally turns to the right and travel 6। Again वो राइट टर्न लिया और यहां पे पहुंचा A B C D E, ये भी 6, देखो ये भी 6 और ये भी 6, ये 10 और ये 7। पूछा क्या है आपसे कि बताइए भैया how far he is from the starting point. तो यहां पे वो 10 है और यहां पे वो खड़ा है और ये तुम्हारा 7 है, तो 10 + 7 is equal to 17, जो कि मेरा करेक्ट आंसर है। बोलो भाई समझ आया नहीं आया?
समझ आया नहीं आया? इस पूरे पॉइंट को मैंने समझाने की कोशिश करी आपको, और शायद मेरा ऐसा मानना है और समझना है कि आपको ये समझ में आ गया होगा। Is it right everyone? क्या ये बात आपको समझ में आ रही है? चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दूसरे पे। ये सवाल आपके सामने फिर से रहा, बड़ा आराम से और अच्छे से बनाइए। 2 मिनट का समय दे रहा हूं मैं आप लोगों को, giving you time of 2 minutes। चलिए फटाफट, कम ऑन गाइस। मुझे लगता है कि आपको मजा भी आएगा and you will really gonna enjoy this also. मजा भी आएगा, एंजॉय भी करोगे, मजा भी आएगा और एंजॉय भी करोगे। कम ऑन फटाफट बताइए। From a point Lokesh start walking towards south and after walking 10 metre, ठीक है, साउथ की तरफ वॉक कर रहा है लोकेश। चलो एक बार इसको ट्राई कर ही लेते हैं, क्योंकि आपको मैंने समय दे दिया है तो मेरा ये मानना है कि ट्राई तो कर। लोकेश अगर यहां पर है तो लोकेश साउथ की तरफ चल रहा है 10 किलोमीटर। साउथ भैया हो गया नीचे, 10 kilometre south. He turns to his right. अब भैया राइट टर्न ले रहा है, तो अगर ये पॉइंट ए है तो ये पॉइंट बी है। लोकेश लिया राइट की तरफ टर्न एंड वॉक्स 5 मीटर। अब वो 5 मीटर वॉक किया, चलिए ठीक है। Then he turns to the right again. अब अगेन राइट टर्न ले रहा है, तो अगेन राइट टर्न ले रहा है, तो बट ऑब्वियसली बात है 10 यहां भी तो जाएगा, ABCD हो जाएगा, डी हो गया। He finally turns to his left and walks 10। अभी फिर से लेफ्ट टर्न ले रहा है लोकेश, सिर्फ घूम रहा है भैया। लोकेश तुम सिर्फ घूम घूम रहे हो, 10 5 10 और फिर से 10। क्लियर है? In which direction he is with the reference point. अभी भैया वो कहाँ है, लोकेश है कहाँ? तो पहले यहां था, अब लोकेश यहां पे है, तो वेस्ट में ही तो है, because ये हमारा क्या कहलाता है, ये हमारा कहलाता है नॉर्थ, ये कहलाता है साउथ, ये कहलाता है ईस्ट, ये कहलाता है वेस्ट। तो लोकेश तो वेस्ट में है। देखो देखो बनाना, लोकेश कहाँ है? लोकेश है हमारे वेस्ट में। तो चलिए आधुनिक क्वेश्चन को करते हुए हम लोग आगे की तरफ पहुंचते हैं और दूसरे क्वेश्चंस को करने की कोशिश करते हैं। Let's read the another question. Come on guys, ये पढ़ो, बहुत ही अच्छा सवाल, मजा आ जाएगा क्वेश्चन को करने में, मजा आ जाएगा सवाल को करने में। फटाफट do it fast everyone. Ankit walks 17 kilometre towards east.
अंकित जो है वो 17 किलोमीटर टुवर्ड्स ईस्ट जा रहा है। बताइए, if you guys can answer, come on come on come on come on. तो भैया एक चीज तो क्लियर है, ये मेरा नॉर्थ है, ये मेरा साउथ है, ये मेरा ईस्ट है, ये मेरा वेस्ट है, और ये मैंने लाइन ड्रॉ कर रखा है। तो 17 किलोमीटर ईस्ट, अगर वो यहां पर है तो वो 17 तो यहां पे जाएगा। चलो ठीक है, ओके। He turns left, अब वो लेफ्ट टर्न ले रहा है तो वो यहां पे भी जाएगा 17, चलो ठीक है। He turns left again, अब वो अगेन लेफ्ट टर्न ले रहा है, 24 किलोमीटर जा रहा है, तो मतलब वो यहां जाएगा 24, 24। To reach a point A, what is the straight line distance between the starting point? Straight line distance, तो भैया ये पॉइंट को मैं यहां ज्वाइन कर सकता हूं, इस पॉइंट को मैं यहां ज्वाइन कर सकता हूं। क्या मैं कर सकता हूं? क्या मैं कर सकता हूं? कर सकता हूं कि नहीं कर सकता हूं, बताइए। और जब मुझे कुछ ऐसा डायग्राम दिख रहा होता है तो मैं नाम दे देता हूं। क्या मैं यहाँ पे पाइथागोरस लगा सकता हूं? अगर मैं बोलूं इसे A then B then C then D और E जो भी ले कह लो तुम, because मुझे यहीं पे देखना है। तो मुझे पता है AB का स्क्वायर, हाइपोटेनस का square is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का square, is it right और not? Is equal to AC का स्क्वायर प्लस BC का स्क्वायर। I think ये भी क्लियर होगा। अब ये सर कितना है? ये अगर 17 है, पूरा 24 है, तो इसका मतलब 17 माइनस 24 बचेगा मेरे पास, राइट? बचेगा नहीं बचेगा? AC। अब 17 माइनस 24 कितना होता है, या 24 माइनस 17, तो 24 माइनस 17 और BC कितना है आपके पास, तो वो तो 17 ही है, ठीक है। 17 का स्क्वायर होता है 389, अगर मैं कितना होता है 17 स्क्वायर 289, सॉरी 289 होता है, प्लस 17 और 3 20 और 4, तो ये मेरा बन गया कितना 7, 3 इधर 17 और 3 और 4 कितना बन गया 7, तो 7 का स्क्वायर 49, 49 हो गया मेरा AB का स्क्वायर। अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा मार्कर चेंज करता हूं ताकि मैं आपको बता पाऊं। अब मैं AB की वैल्यू डालूंगा तो AB का स्क्वायर बराबर हो गया 9 9 18 का 8, तो मतलब 338 आ जाएगा, 338 आ जाएगा। और अगर मैं AB लिखूं तो अंडर रूट ऑफ 338 आ जाएगा। अब मैं क्या इसको और सॉल्व कर सकता हूं? कर सकता हूं। अगर मैं लिख दूं बाहर में 13 √2, is it the answer?
यस, यही इसका करेक्ट आंसर है। आशा करता हूं कि आप लोगों को ये बिल्कुल समझ में आ रहा है। Am I making sense to all of you ना? समझ आ रहा है भाई, भाइयों और बहनों बताइए, क्या आपको समझ आ रहा है ये? क्या आपको ये बिल्कुल अच्छे से समझ में आ रहा है? कहीं कोई समस्या तो नहीं है? Anybody is having any kind of problem in such questions? I hope नहीं होना चाहिए। तो इसका आंसर आ जाएगा 13√2। एक बार ये ट्राई करिए, कम ऑन ट्राई this. हर एक क्वेश्चन आपको कराया जा रहा है एंड I guess आपको समझ में भी आ रहा होगा। चलिए ये ट्राई करिए, चलिए ट्राई करिए। ये अच्छा क्वेश्चन है मेरे हिसाब से भी, ये अच्छा क्वेश्चन है, मतलब आप ट्राई कर सकते हो, ऐसे क्वेश्चंस को आप बिल्कुल ट्राई कर सकते हैं। चलिए फटाफट, चलिए अब एक बार करते हैं। I guess आपका हो गया। A man walks 10 meter in the east. भैया 10 मीटर ईस्ट में चल रहा है, तो मैं क्या करता हूँ, एक पॉइंट मान लेता हूँ ओ, यहाँ पे वाइट इस्तेमाल करता हूँ, एक पॉइंट मान लेता हूँ यहाँ पे ओ। तो 10 मीटर ईस्ट की तरफ चल रहा है, ईस्ट मतलब इस साइड ना, ऐसे चल रहा है सर 10 मीटर ईस्ट, देखिएगा ठीक है। चलिए मैं सबके कमेंट्स भी देख रहा हूँ। 10 metre east, then 10 metre to the right. अब वो 10 मीटर राइट पे, तो इधर से राइट यहाँ हो जाएगा। चलो जी, ओ मेरा स्टार्टिंग पॉइंट है, ठीक है। Then every time turning to his left he walks 5, तो भैया लेफ्ट टर्न लिया तो 5 यहाँ गया, जब जब वो लेफ्ट टर्न ले रहा है तो 5 जा रहा है। 15 एंड 15, तो यहां से लेफ्ट टर्न लेगा तो एक बार 15 जाएगा, तो 10 तो यहीं पे गया था, तो 15 कुछ यहां तक जाएगा। चलो सर ठीक है, 15 यहां तक जाएगा, फिर 15 ये आगे जाएगा, तो मतलब 15 ये यहां जाएगा, फिर से लेफ्ट टर्न लेगा तो 15 यहां जाएगा। तो बेसिकली ये इसका हो गया सर फाइनल पॉइंट, मतलब ये इसका हो गया P is the, देखो O है यहाँ पे स्टार्टिंग पॉइंट, देखो ध्यान से समझ आएगा, O है स्टार्टिंग पॉइंट और P है इसका फाइनल पॉइंट। देखो समझो ध्यान से, O है स्टार्टिंग पॉइंट, P है फाइनल पॉइंट। तो बोला क्या है सवाल में, ये भी हमें जानना पड़ेगा। How far he is from his starting point. अरे भैया ये कोई क्वेश्चन है, ये तो ये इतना ही दूरी कहलाएगा ना, यही दूरी कहलाएगा, तो 5 मीटर ही तो है, तो 5 मीटर तो इसका आंसर अपने आप आ जाएगा। I think 5 metre answer करने में कोई दिक्कत तो नहीं होनी चाहिए थी आपको सर, 5 मीटर तो बहुत आसान क्वेश्चन है। Am I making sense? 5 metre तो सर बहुत ही आसान है।
ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए आगे चलते हैं, एक क्वेश्चन और सॉल्व कर लेते हैं। एक क्वेश्चन ये हमारा रह गया था, कमान चलिए करिए सॉल्व इसको, कमान गाइस, ये भी एक बहुत ही अच्छा सवाल है। चलिए कमान, एक वेस्ट की तरफ जा रहा है और एक ईस्ट की तरफ जा रहा है, तो दोनों अलग अलग डायरेक्शंस में जा रहे हैं इस क्वेश्चन के हिसाब से। दोनों जो है अलग अलग डायरेक्शंस में जा रहे हैं इस क्वेश्चन के हिसाब से, तो उसको भी हमें देखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, उसके बाद आंसर करना पड़ेगा, इसको चेक करना पड़ेगा। स्टार्ट करते हैं फिर। चलिए, तो दो महिलाएं हैं, एक जो है वो चल रही हैं 150 इस साइड, एक चल रही है 150 इस साइड, एक वेस्ट में और एक ईस्ट में। Then turn to her left and walk 160, तो भैया आगे जा रही हैं, एक यहां से बढ़ गई तो ये आ गई 160 एंड बी 140 मीटर। अब भैया बी तो जा रहा नहीं, B 140, sorry I haven't read it this, ये 140 होगा, सॉरी my pardon, मैंने इसको पढ़ा नहीं था, 140 हो गया। और ये भी जाके 160 साउथ ही की तरफ जा रही है, तो इन दोनों को बराबर ही कर लो, ठीक है भैया। Then turns to her left and walk 120, फिर लेफ्ट टर्न ले रही है, फिर 120 जा रही है, बी जा रही है, ये बेसिकली बी वाली बंदी है और ये तो ए वाली बंदी है, चलो ठीक है। Where is B with respect to A now, B कहाँ है विद रिस्पेक्ट टू ए, ये आपको बताना है, ठीक है। तो अगर आपको ये बताना है तो देखिए दिमाग लगाइए, वो पहले ए तो यहां थी ना, ए तो अभी यहां पर आ गई थी, तो पहले वो 150 चलेगी, फिर वो 140 भी चलेगी, क्या am I making sense? Plus वो 120 भी चलेगी, तो वो टोटल कहाँ कितना गई, 150 और 140 और 120, कितना हो गया, 150 प्लस 140 प्लस 120 कितना हो गया, वो बेसिकली कितना हो गया, बेसिकली कितना हो गया, ये हो गया 410। लेकिन पूछा है where is B with respect to A, सवाल में ट्विस्ट है थोड़ा, सवाल में थोड़ा ट्विस्ट है। Where is B with respect to A, B कहां है विथ रिस्पेक्ट टू ए बताना है। तो भैया बी कहां है, बी तो वेस्ट में है ना, बी तो भैया वेस्ट में है, तो ये सारी चीजें क्लियर होनी चाहिए आपको कि बी भैया वेस्ट में है। अच्छा, आप सभी को एक चीज और अपन दिखाने की कोशिश करते हैं, शायद आपको ये दिखेगा और मजा भी आने वाला है। जैसा मैंने आपसे कहा that Unacademy brings lots everything for you all, ठीक है। अब आप देखिए जो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि गाइस हमारा जो है ऑल इंडिया क्या हो रहा है, all India CLAT free scholarship mock test चल रहा है, जो कब है, मौजूदा 23 अप्रैल को 2 PM पे है। आप कुछ मत करिएगा, जैसे मैंने कहा ना लाल फूल पीला फूल, आपको क्या करना है, आपको मेरा कोड इस्तेमाल कर लेना है AMA10। Easy code है, आराम से यूज हो सकता है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। Easily you can use this code, मतलब भैया आराम से एकदम मजे में एकदम, ठीक है। दूसरी बात, आप किक स्टार्ट कर सकते हैं रोड टू clat 2024, जो कि स्पेशल क्लास मेगा वीक चल रहा है 17 से 22 अप्रैल तक। Kick start your CLAT 24 prep with Unacademy top educators, daily live class, career counseling sessions, everything you will get under one roof. सब कुछ मिलेगा, सब कुछ, जिसमें Keshav Malpani, Kriti ma'am, Divya Kumar, Raghuvendra Pratap sir, Agnimitra sir, Pooja ma'am, Vaishnavi Pandey ma'am, Kriti ma'am, everybody is going to guide you. Again I would say ये हमारा बिल्कुल कैलेंडर है। ये अगर मैं आपको सही से बताऊं तो ये CLAT and other 5 year LLB exam का मॉक टेस्ट कैलेंडर है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। कुछ भी अगर आपको इस प्लेटफॉर्म पे करना हो, मतलब कुछ भी, समझ आ रहा है, मतलब कुछ भी अगर आपको इस प्लेटफॉर्म पे करना हो तो आप हमारा प्यारा सा कोड AMA10 जरूर अप्लाई करें। That will be very useful for me also, मतलब मेरे लिए भी अच्छा होगा यार, अगर कर लो, क्या दिक्कत है। और कैलेंडर मार्क कर लेना 16, 23, 30, फ्री वाला तो 23 को ही है, all India CLAT free scholarship test जाएगा, ये फ्री है एकदम, जाओ जाके दो, कोड इस्तेमाल करो, दो भी जाके कोड भी इस्तेमाल करो। फिर एस लीगल बैच है जो कि 6 तारीख को शुरू हो रहा है, जाइए परचेस करिए, कोड लगाइए AMA10, मजा आएगा। Then the warriors batch है, droppers batch for CLAT 24 aspirants, बहुत सिलेक्शंस हुए हैं यहां से तो। क्रैक MHCET इन 15 डेज, अगर आप चाहें तो MHCET को 15 दिनों में क्रैक कर सकते हैं, जिसका प्राइस है 999 रुपए, सेविंग है 2000 रुपए, ओनली ऑन अनअकैडमी स्टोर। ये आपको कहां मिल रहा है? ये आपको अनअकैडमी स्टोर पे मिल रहा है। कोड मत भूलना, कोड AMA10 ही है, जो कि मैं उम्मीद करता हूं कि आपको अब तक तो याद हो गया होगा। टिल then I hope आपको डायरेक्शंस के जो क्वेश्चंस मैंने कराए हैं वो really these questions are making sense for you, समझ में आ रहा होगा आपको, राइट? आपको बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। Till then guys, shining off, it's Agnimitra. I hope you really enjoy the class. तब तक के लिए बाय एवरीवन, बाय गाइस।